देश में पहले से ही नफरत का माहौल है और ऐसे में अजमेर दरगाह के खादिम ने नूपुर शर्मा के लिए जो भड़काऊ बयान दिया है, उसके बाद एक और बयान आया है दरगाह से जुड़ी अंजुमन कमेटी के सचिव का। उन्होंने कहा है कि हिंदुओं को जायरीनों से कमाई नहीं करने देंगे। इन बयानों पर कांग्रेस पार्टी ज़ाहिर सी बात है कह रही है कि कार्रवाई होगी, लेकिन बयान आ ही क्यों रहे हैं और किस तरह की कार्रवाई होनी चाहिए? मेरे साथ इमरान प्रतापगढ़ी हैं, राज्यसभा सांसद और माइनॉरिटी डिपार्टमेंट के प्रमुख कांग्रेस के। बयान आपने सुना है, क्या प्रतिक्रिया है और ये बयानबाजी कब रुकेगी, कैसे रुकेगी?
नहीं, इस तरह के हर बयान की हम लोग निंदा करते हैं और कांग्रेस पार्टी ने उस पर त्वरित कार्रवाई की है। हमारी सरकार है वहाँ पर और इस तरह का बयान देने वाला एक व्यक्ति गिरफ्तार हो चुका है और दूसरा भी इस तरह का अगर कोई बयान आएगा तो पार्टी पूरी तरह से उस पर कार्रवाई करेगी कानूनी तौर से। हम ये मानते हैं, हम धर्मनिरपेक्ष और पंथ निरपेक्ष लोग हैं। हमारी आ, सरकारों में जहाँ हमारी सरकारें हैं वहाँ इस तरह की किसी भी बयानबाजी को किसी को गुंजाइश नहीं है। लेकिन हमें यह देखना है कि इन सब के पीछे कौन है और इस सबसे राजनीतिक फायदा किसको पहुंच रहा है। उदयपुर की घटना में भी जिस तरह से भाजपा की संलिप्तता सामने आई है, गुलाब चंद कटारिया जी के साथ जिस तरह उस आरोपी की तस्वीरें देश के सामने आई हैं वो बहुत शर्मनाक हैं। पहले भारतीय जनता पार्टी की प्रवक्ता का बयान और उसके बाद इस तरह की तमाम घटनाओं में भाजपा के लोगों का पकड़ा जाना और उस पर भारतीय जनता पार्टी के प्रमुख नेताओं की चुप्पी, अशोक गहलोत जी के बार बार कहने के बाद भी देश के प्रधानमंत्री का, गृहमंत्री का एक बार भी शांति की अपील ना करना, यह सब दर्शाता है कि इन चुप्पियों के पीछे कहीं ना कहीं भाजपा को फायदा है और भाजपा चाहती है कि इस तरह की चीजें होती रहें और माहौल खराब होता रहे, वरना जिन जिन लोगों के खिलाफ एफ I R है, नूपुर शर्मा या बाकी और भी लोग, उन लोगों के खिलाफ अब तक कहीं से कोई कार्रवाई होती हुई नहीं दिख रही है, जो कि करना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट की इतनी तल्ख टिप्पणियां भी आ चुकी, उसके बाद भी केंद्र सरकार के जिम्मेदार नेताओं की बयानबाजी जो है वो अलग दिशा में है। इस तरह के मुद्दों पर शांति की अपील कहीं से नहीं आ रही है, जो शर्मनाक है।
ये आग बुझेगी कैसे और क्या कार्रवाई होनी चाहिए? आप नूपुर शर्मा की तो खुलकर कह रहे हैं, इन बयानों देने वालों पर किस तरह की कार्रवाई?
नहीं, जिस तरह की कार्रवाई होनी चाहिए उसकी सख्त से सख्त कार्रवाई अगर हमारी शासित सरकारें हैं तो हम कर रहे हैं। उदयपुर घटना का आरोपी तुरंत पकड़ा गया। मुख्यमंत्री महोदय ने जो त्वरित कार्रवाई की है और जिस तरह से आगे बढ़ करके पीड़ित के घर तक जा करके आर्थिक सहायता, सरकारी नौकरी जो भी सरकार कर सकती है दायरे में रह करके, वो सब कुछ कांग्रेस पार्टी वहां पर कर रही है। ऐसे में हम इस तरह की बयानबाजियों के खिलाफ हैं। पहले दिन से पूरी कांग्रेस पार्टी इस तरह की किसी भी बयानबाजी और किसी भी वर्ग की तरफ से आती है तो हम उसके खिलाफ खड़े हैं। लेकिन ये आपने एक सवाल, सवाल किया कि आग बुझेगी कैसे, एक संयुक्त प्रयास से बुझेगी। समाज को जलाने की जो कोशिशें चल रही हैं और इसमें जो जो लोग शामिल हैं इन सब की को चिन्हित करिए और संयुक्त रूप से केंद्र की और राज्य की सरकारें मिलकर के शांति की अपील करें, आगे आएं, जो गुनहगार हैं उनके खिलाफ कार्रवाई करें, किसी को बचाएं मत। बचाने से इस तरह की चीजें और आगे बढ़ती हैं।
आखिरी में मैं पूछूंगा, जो समाज का नुकसान किया इन बयानों से, नफरत का माहौल और बढ़ा तो बढ़ा ही, सबसे ज्यादा नुकसान कहीं ना कहीं उस दरगाह का हुआ जो हिंदू मुस्लिम एकता का एक बड़ा प्रतीक है इस देश में और आस्था का एक बड़ा केंद्र है।
उस सिलसिले में आप क्या कहेंगे?
देखिए, अजमेर शरीफ, मेरा अपना मानना है कि हर वर्ग के, हर समाज के, हर धर्म के ज़ायरीन वहाँ पर जाते हैं और इस तरह के किसी बयानबाजी के लिए वहाँ कोई स्थान नहीं है। और ये जो फुटकर ठेकेदार हैं, ये उस दरगाह के ठेकेदार नहीं हैं। दरगाह के जो प्रमुख जिम्मेदार व्यक्ति हैं, उनका पहले दिन का बयान उठा के देख लीजिए, उन्होंने इस तरह की किसी भी घटना की निंदा की है। और हम मानते हैं कि वहाँ सारे वर्गों के लोग मिलजुल के रहते हैं। राजस्थान को टारगेट करना बंद करिए, अजमेर शरीफ को टारगेट करना बंद करिए और इस तरह की जो बयानबाजी करने वाले लोग हैं उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई कर रही है सरकार और जो लोग और भविष्य में दिखेंगे उनके खिलाफ भी कार्रवाई करेगी।
शुक्रिया बात करने के लिए। कैमरा पर्सन हेमंत के साथ जैनेन्द्र, ABP न्यूज़, दिल्ली।